Hello friends, welcome back to our YouTube channel Ayurveda hacker. तो दोस्तों, आज हम जिस Ayurvedic medicine की बात करने जा रहे हैं उसका वर्णन स्वयं भगवान भास्कर ने किया था, जिसका नाम है लवण भास्कर चूर्ण। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या हैं। तो इसमें जो सबसे पहले चार नमक आ जाते हैं, कौन-कौन से? समुद्र लवण, सौचर लवण, विड नमक और सेंधा नमक। इसके अलावा इसमें इसमें धान्य यानी धनिया, पिपली, पिपली मूल, काला जीरा यानी कृष्ण जीरक, तेज पत्ता, नाग केसर, तालिस पत्र, अम्लवेतस। इसके अलावा काली मिर्च, काली मिर्च, जीरा हो गया, शुंठी हो गई और दाडिम यानी अनारदाना, दालचीनी और छोटी इलायची। ये हो गए इनके कंटेंट। अब इनको बनाते कैसे हैं, इनकी मात्रा क्या-क्या होती है। तो इसमें समुद्र लवण जो है वो हम लेते हैं आठ कर्स, सौचर लवण ले, लेते हैं पाँच कर्स। इसके अलावा विड नमक, सेंधा नमक, धनिया, पिपली, पिपली मूल, काला जीरा, तेज पत्ता, नाग केसर, तालिस पत्र और अम्लवेतस, इन सबको दो दो कर्स लेंगे। और काली मिर्च, जीरा और सौंठ, इनको एक एक कर्स की मात्रा में लेना है। और जो दाडिम है, अनारदाना है, उसको चार कर्स लेना है। और दालचीनी और छोटी इलायची, इनको आधा आधा कर्स की मात्रा में लेकर के सबका चूर्ण कर लेना है। यही क्या है, लवण भास्कर चूर्ण। अब हम देखते हैं इसका उपयोग। इस चूर्ण का कॉमनली जो उपयोग मतलब लोग जानते हैं वो क्या है, दीपन और पाचन। बट इसके अलावा भी इसके बहुत सारे उपयोग हैं। जैसे ये वात कफज गुल्म में काम करता है, प्लीहा उदर रोग उसमें काम करता है, क्षय रोग में काम करता है, अर्श यानी पाइल्स में काम करता है, ग्रहणी रोग में काम करता है, कुष्ठ में यानी स्किन डिजीज़ जो है उसमें भी काम करता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन, विबंध यानी विबंध और भगंदर हो गया, फिस्टुला, सूजन, किसी प्रकार की सूजन है, सूल हो, दर्द हो रहा है, श्वास, खांसी, आमवात हो गया, हृदय रोग हो गया, मंदाग्नि, इन सब रोगों का नाश करता है। अब हम देखते हैं इसके अनुपान, यानी इस मेडिसिन को आप मतलब कैसे लेंगे, किसके साथ इसका सेवन करना है। वो है मस्तु, तक्र, सुरा और आसव। अगर इनके साथ आप मेडिसिन लेते हैं तो इसका जो प्रभाव है आपको अच्छे से देखने को मिलेगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.